नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 10 अक्टूबर के द हिंदू समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का समाचार विश्लेषण। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, आज के इस सत्र में हम किन-किन विषयों पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले पराली जलाने की जो समस्या है उसके सोल्यूशन को लेकर के एक न्यूज आया है। यहाँ पर चर्चा हो रही है पूसा स्प्रे की। इससे रिलेटेड न्यूज को हम सबसे पहले यहाँ पर चर्चा करेंगे। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में एक अध्ययन में पाया गया कि वहां पर जो बर्फबारी होती है उसमें भारी कमी आई है। इस न्यूज को भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। पूरी दुनिया में प्राकृतिक गैस की जो कीमतें हैं उसमें उछाल देखने को मिल रहा है, इसके क्या कारण है, इससे रिलेटेड न्यूज को भी हम यहाँ पर देखेंगे। इसके अलावा शांति का नोबेल पुरस्कार और साहित्य का नोबेल पुरस्कार जिन व्यक्तियों को दिया गया है और उनके किन कामों को लेकर के इस पुरस्कार को उन्हें दिया गया है उस पर भी हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा इन विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर भी हम चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सत्र को। आज के पेपर के पेज नंबर 10 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है boom, a spraying solution is here to stem stubble burning in Haryana fields. और ये टॉपिक जीएस पेपर 3 एनवायरनमेंट से जुड़ा हुआ है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पंजाब और हरियाणा में अभी के टाइम में वहां के किसानों के द्वारा पराली को जलाया जाता है और जिसके कारण पूरे उत्तर भारत में खास करके दिल्ली में जो वायु प्रदूषण है वो काफी गंभीर हो जाता है। और बहुत दिनों से पराली जलाने की समस्या को लेकर के और इसके समाधान को लेकर के चर्चाएं हो रही थी। बहुत सारी समाधान यहाँ पर सुझाए गए थे, लेकिन यहाँ पर एक डिकम्पोजर का चर्चा किया गया है जिसका नाम है पूसा स्प्रे, जिसका प्रयोग करके आसानी से इस पराली को खाद में बदला जा सकता है और उसी को लेकर के इस न्यूज में चर्चा हुआ है। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि बायो डीकंपोजर जिसे हम पूसा स्प्रे के नाम से जानते हैं उसे भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा के द्वारा विकसित किया गया है और यह एक जैव एंजाइम है। जब इसे तैयार किया गया था तब यह कैप्सूल के रूप में था, लेकिन इस टेक्नोलॉजी को बेंगलुरु स्थित एक एग्रीटेक फर्म जिसका नाम है नर्चर फार्म उसके द्वारा इसका लाइसेंस लिया गया। यानी कि जो इसकी तकनीक है वह भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा के द्वारा नर्चर फार्म को सौंपी गई और उसने इसका उपयोग करके एक पाउडर बनाया जिसे कि पानी के साथ मिला करके घोल के रूप में तैयार किया जा सकता है। आपको ये ध्यान में रखना है कि नर्चर डॉट फार्म मुंबई स्थित एग्रोकेमिकल्स कंपनी यूपीएल यानी कि यूनाइटेड फॉस्फोरस लिमिटेड का एक सहायक कंपनी है और उसी के द्वारा इस टेक्नोलॉजी का लाइसेंस लिया गया है। अगर हम इसके उपयोग की बात करें तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि पूसा स्प्रे का पाउडर जो है उसे पानी में मिलाकर के घोल बना लिया जाता है और उसे बूम स्प्रेयर आप देख सकते हैं यहाँ पर फिगर में, यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहा है वह बूम स्प्रेयर है और उसी में इस घोल को लोड कर दिया जाता है और इस बूम स्प्रेयर के माध्यम से इसका छिड़काव पराली के ऊपर किया जाता है। छिड़काव करने के बाद मिट्टी को पलटने की आवश्यकता होती है और उसके बाद कम से कम चार दिनों तक इसे सिंचाई करने की भी आवश्यकता होती है। यानी कि पहले आपको छिड़काव करना है, उसके बाद उस मिट्टी को पलट देना है और फिर इसका सिंचाई करना है। और यहाँ पर जो अध्ययन है उसमें पाया गया है कि अगर सही तरीके से इन सारे कामों को किया गया तो यहाँ पर आठ दिनों के अंदर इसके द्वारा सारी के सारी पराली को खाद के रूप में तब्दील कर दिया जाता है। आपको ये ध्यान में रखना है कि चूंकि पूसा स्प्रे प्राकृतिक एंजाइम से बनाया गया है और इसके कारण यह मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाने में भी मदद करता है, क्योंकि यहाँ पर पराली को नहीं जलाई जाती। इसके कारण जो मिट्टी के कार्बन होते हैं और सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं वो भी बरकरार रहते हैं। तो यहाँ पर एक सोल्यूशन लेकर के आई है बेंगलुरु स्थित एक एग्रीटेक फर्म जिसका नाम है नर्चर फॉर्म, और उसने जो टेक्नोलॉजी का यूज किया है उसे भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा के द्वारा बनाया गया है। और आपको ध्यान में रखना है कि यह एक बायो डीकंपोजर है जिसका नाम है पूसा स्प्रे। तो इसको लेकर के अभी अध्ययन जारी है, पायलट प्रोजेक्ट के रूप में इसको कई जगहों पर यूज किया गया है और अगर यह तकनीक कामयाब हो जाती है और बड़े पैमाने पर इसका उपयोग अगर किसानों के द्वारा किया जाएगा तो पराली जलाने की जो समस्या है वह कम हो जाएगी और वहां से जो वायु प्रदूषण पूरे उत्तर भारत को देखने को मिलता है वो भी यहाँ पर कम हो जाएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए एक और न्यूज के हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर वन और एट पे एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है हिमाचल गेटिंग लेस स्नो, और ये टॉपिक भी जीएस पेपर थ्री इन्वायरमेंट से जुड़ा हुआ है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये। और यहाँ पर एक स्टडी में पता चला है कि क्लाइमेट चेंज का प्रभाव जो हमारे हिमालयी राज्य हैं जैसे हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उन पर काफी बुरा पड़ रहा है। और यहाँ पर कहा गया है कि हिमाचल प्रदेश में जो कि एक पहाड़ी राज्य है उसमें पिछले एक दशक में यह देखने को मिल रहा है कि वहां पर जो बर्फबारी है वह कम हो रहा है, जिसके कारण वहां से निकलने वाली जो नदियां हैं उनके अस्तित्व को भी खतरा पैदा हो गया है। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि एडवांस वाइड फील्ड सेंसर और उपग्रह के डेटा का उपयोग करते हुए state centre on climate change और स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद के द्वारा संयुक्त रूप से एक अध्ययन किया गया और इस अध्ययन में यह पता चला है कि सतलुज, रावी, चिनाब और ब्यास सहित सभी प्रमुख नदी घाटियों में 2019-20 की तुलना में 2020-21 की सर्दियों में बर्फ के क्षेत्र में कुल मिलाकर के 18.5% की कमी देखी गई है। यानी कि आम भाषा में कहें तो 19-20 के मुकाबले 20-21 में जो बर्फबारी हुई है उसके क्षेत्र में 18.5 प्रतिशत की कमी देखी गई है। और आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि ये सारी की सारी नदियां हमारे देश की बहुत ही महत्वपूर्ण नदियां हैं और पिछले एक दशक से इन प्रमुख नदी घाटियों में जो बर्फबारी है उसमें कमी देखने को मिली है। इस अध्ययन से हमें पता चलता है कि सभी प्रमुख नदी घाटियों में 2020-21 की सर्दियों में बर्फ के क्षेत्र में समग्र रूप से कमी आई है। और यहाँ पर इसका डेटा भी दिया गया है जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पर बताया गया है कि चिनाब बेसिन में और ब्यास बेसिन में लगभग 9% और 19% की बर्फबारी में कमी हुई है। 2019-20 की तुलना में रावी और सतलुज नदी घाटियों में भी 23% कम हिमपात देखा गया है। और अगर हम ईयर वाइज कंपेयर करें तो मैंने आपको बता ही दिया कि 2019-20 के मुकाबले 2020-21 में लगभग 18.5% की कमी यहां पर दर्ज किया गया है। आपको ये ध्यान में रखना है कि ठंडी के मौसम में हिमाचल प्रदेश का लगभग एक तिहाई भौगोलिक भाग मोटी बर्फ से ढका रहता है, जिससे वहां से बहने वाली जो नदियां हैं जिसमें चिनाब, व्यास, पार्वती, बसपा, स्पीति, रावी, सतलुज जैसी जो नदियां हैं उनमें सालों भर पानी बना रहता है। यहाँ पर कहा गया है कि अगर बर्फबारी में कमी आएगी तो इन प्रमुख नदियों में जो पानी का वॉल्यूम है उसमें भी आपको कमी देखने को मिलेगा। इसके अलावा वहां पर जो छोटे-छोटे ग्लेशियर हैं उनका अस्तित्व भी खतरे में पड़ जाएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात इस स्टडी में कहा गया है जिसको आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर भारत का जो मौसम विभाग है उसका भी यही कहना है कि पिछले 10 वर्षों में औसतन बारिश और बर्फबारी में कमी देखी गई है। और यहाँ पर जो कारण है वह यह बताया जा रहा है कि यहाँ पर इस इलाके में तापमान में धीरे-धीरे बढ़ोतरी हो रही है, जिसके कारण बर्फबारी में कमी देखने को मिल रहा है। यानी कि यहाँ पर जलवायु परिवर्तन का असर आपको साफ-साफ देखने को मिल रहा है। यहाँ पर कारणों के ऊपर भी चर्चा किया गया है और यहाँ पर तापमान को इसका एक प्रमुख कारण बताया गया है। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पर कहा जा रहा है कि ऊंचाई वाले इलाकों में मैदानी इलाकों की तुलना में तापमान तेजी से बढ़ रहा है। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है कि ऊंचाई वाले इलाकों में जो तापमान बढ़ रहा है वह इसका प्रमुख कारण है। और आपको ये भी ध्यान में रखना है कि मैदानी इलाकों की तुलना में ऊंचाई वाले जो इलाके हैं वहां पर तापमान तेजी से बढ़ रहा है, यानी कि जलवायु परिवर्तन का असर जो है वह ऊंचाई वाले इलाकों में ज्यादा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर स्टडी में कहा गया है कि पिछले कुछ वर्षों में देखा गया है कि हिमालय की ओर औसतन अपेक्षाकृत अधिक नमी ले जाया जा रहा है मानसूनी हवाओं के द्वारा, लेकिन यहाँ पर बर्फबारी में कमी हो रही है क्योंकि यहाँ पर बर्फबारी करने के लिए तापमान को जो है सब जीरो लेवल पर जाना होता है, लेकिन तापमान में जो बढ़ोतरी हुई है उसके कारण पर्याप्त नमी होने के बावजूद यहाँ पर बर्फबारी कम देखने को मिल रहा है। यानी कि इस स्टडी में यह साफ-साफ कहा गया है कि जलवायु परिवर्तन के कारण जिस तरीके से तापमान में वृद्धि हो रहा है उसके कारण भारत के जो हिमालयी राज्य हैं, हिमाचल प्रदेश हो, उत्तराखंड हो, जम्मू कश्मीर हो, वहां पर आपको बर्फबारी कम देखने को मिल रहा है। और आप सभी जानते हैं कि इस क्षेत्र से निकलने वाली नदियां हमारे देश की जीवन रेखा हैं और अगर इसी तरीके से यहाँ पर बर्फबारी कम हुआ तो इन नदियों में जो पानी का वॉल्यूम है वो भी कम होगा, जो कि हमारे लिए अच्छा नहीं है। और इन्हीं सभी बातों को यहाँ पर चर्चा किया गया है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण स्टडी है ये, जहां पर हमें ये पता चलता है कि आखिर जो बर्फबारी कम हो रही है हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, उसके क्या कारण हैं। तो इस न्यूज को भी आपको ध्यान से पढ़ लेना है। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 8 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है why natural gas prices are soaring around the world. और ये टॉपिक जीएस पेपर 3 इकोनॉमी से भी जुड़ा हुआ है और जीएस पेपर 2 इंटरनेशनल रिलेशन से भी जुड़ा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर रूस के द्वारा जिस तरीके से अपनी पाइपलाइन योजना का इस्तेमाल यूक्रेन और पोलैंड के खिलाफ किया जा रहा है उसको लेकर के भी यहाँ पर चर्चा किया गया है। तो जैसा कि आप जानते होंगे कि पिछले कुछ महीनों में प्राकृतिक गैस की कीमतें बढ़ी हैं, खास करके यूरोप में। और यहाँ पर बताया गया है कि यूरोप में प्राकृतिक गैस की कीमतें पिछले साल के मुकाबले लगभग 6 गुना बढ़ चुकी हैं। और इसके कारणों की यहाँ पे चर्चा हुई है कि आखिर वो क्या कारण है जिसके कारण यूरोप में प्राकृतिक गैस की कीमतें बढ़ रही हैं। और इसके ऊपर चर्चा करते हुए यहाँ पर लिखा गया है कि कोविड नाइन्टीन का लॉकडाउन पूरी दुनिया में खत्म हो रहा है, अर्थव्यवस्थाओं में तेजी देखने को मिल रहा है, जिसके कारण जो ऊर्जा की मांग है वो भी विश्व में धीरे-धीरे बढ़ रहा है। जिस तरीके से एशियाई अर्थव्यवस्थाओं में मांग बढ़ी है उसके कारण प्राकृतिक गैस का जो डिमांड है वो भी बढ़ा है, जिसे कि पूरा करने के लिए बहुत सारे देश अभी तैयार नहीं हैं और जिसके कारण कीमतों में बढ़ोतरी हुई है। यहाँ पर यह भी कहा गया है कि चूंकि दुनिया के अधिकतर देश जलवायु परिवर्तन को देखते हुए स्वच्छ ऊर्जा की ओर बढ़ रहे हैं और इसलिए भी प्राकृतिक गैस की कीमतें बढ़ रही हैं, क्योंकि यहाँ पर स्वच्छ ऊर्जा के रूप में प्राकृतिक गैस को देखा जाता है। अगर हम यूरोप की बात करें तो यूरोप के बहुत सारे देशों के द्वारा स्वच्छ ऊर्जा की ओर अपना कदम बढ़ा दिया गया है और इस कारण से यूरोप की जो गैस पर निर्भरता है वो भी बढ़ गई है। यूरोप के बहुत सारे देश बिजली उत्पादन के लिए कोयले से प्राकृतिक गैस की ओर शिफ्ट हो रहे हैं, जिसके कारण वहां पर जो प्राकृतिक गैस का डिमांड है वो काफी बढ़ चुका है और ये एक कारण हो सकता है जिसके कारण जो है प्राकृतिक गैस की कीमतें अभी बढ़ी हुई दिख रही हैं। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे चर्चा किया गया है वो है भू राजनीति यानी कि जियोपॉलिटिक्स।
और यहाँ पर जियोपॉलिटिक्स भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारण है जिसके कारण प्राकृतिक गैस की कीमतें बढ़ रही हैं, जिसकी चर्चा यहाँ पर किया गया है। यहाँ पर यूरोप का चर्चा कर तो ये बताया गया है कि यूरोप में प्राकृतिक गैस का जो डिमांड है वो तो बढ़ा है, लेकिन यूरोप का जो उत्पादन है प्राकृतिक गैस का वो काफी घट गया है। और यहाँ पर एक डेटा दिया हुआ है जिसको कि आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर कहा गया है कि 2005 में यूरोप का प्राकृतिक गैस का उत्पादन अगर हम रूस को छोड़ दे तो वह लगभग 300 बिलियन क्यूबिक मीटर था, जो कि 2021 में 200 बीसीएम से कम हो गया। यानी कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्राकृतिक गैस के उत्पादन में यूरोप में भारी कमी आई है, जबकि वहां पर डिमांड बहुत ही बढ़ा है। यहाँ पर कहा गया है कि यूरोप का प्राकृतिक गैस का उत्पादन पिछले कुछ वर्षों में काफी कम हुआ है, जिसका डेटा मैंने आपको अभी-अभी दिया, क्योंकि बहुत सारे देशों ने पर्यावरणीय चिंताओं के कारण इसके उत्पादन के क्षेत्र को बंद कर दिया है। और आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि यूरोप प्राकृतिक गैस के लिए रूस पर बहुत ही ज्यादा डिपेंड करता है और इसीलिए रूस की जो जियोपॉलिटिक्स है उसका यहाँ पर जिक्र किया गया है। यहाँ पर कहा गया है कि जैसे-जैसे दुनिया भर में प्राकृतिक गैस की मांग बढ़ी है और यूरोप में उत्पादन में गिरावट आई है, इसी बीच रूस के द्वारा यूक्रेन और पोलैंड से गुजरने वाली अपनी पाइपलाइन, जिससे वह पूरे यूरोप को प्राकृतिक गैस की सप्लाई करता है, उसमें भी रूस के द्वारा कमी कर दिया गया है, जिससे कि स्थिति और खराब हुआ है और कीमतें तेजी से बढ़ी हैं। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि रूस ने एक और पाइपलाइन जिसका नाम है नॉर्डन स्ट्रीम 2 का निर्माण किया है, जो यूक्रेन और पोलैंड को दरकिनार करते हुए रूसी गैस को सीधे जर्मनी ले जाता है। आप इस फिगर में देख सकते हैं कि यहाँ पर जो ब्लू डॉट लाइन है, इसी पाइपलाइन को नॉर्डन स्ट्रीम 2 पाइपलाइन कहा जाता है, जो कि रसिया को सीधे जर्मनी से जोड़ता है। और यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि ये जो पाइपलाइन है वह यूक्रेन और पोलैंड से होकर के नहीं गुजरता। आपको यह भी ध्यान में रखना है कि नॉर्डन स्ट्रीम 2 पाइपलाइन से अभी तक यूरोप के बहुत सारे देशों को आपूर्ति शुरू नहीं की गई है, क्योंकि इस पाइपलाइन को यूरोपीय अधिकारियों से अभी तक मंजूरी नहीं मिला है। और इसी को देखते हुए यहाँ पर कहा जा रहा है कि रूस का ये जो पाइपलाइन है, जिसे हम नॉर्डन स्ट्रीम 2 पाइपलाइन कहते हैं, वह कहीं ना कहीं यूक्रेन और पोलैंड से अपनी दुश्मनी का बदला लेने के लिए रूस के द्वारा बनाया गया है। और यहाँ पर रसिया जो है यूक्रेन और पोलैंड के साथ-साथ यूरोप के बहुत सारे देशों पर प्राकृतिक गैस की सप्लाई को लेकर के दबाव बनाना चाहता है और इसीलिए रसिया के द्वारा जानबूझ करके प्राकृतिक गैस की जो सप्लाई है यूरोप को, उसको कम कर दिया गया है। और यह एक बड़ा कारण हो सकता है जिसके कारण यहाँ पर प्राकृतिक गैस की जो कीमतें हैं वह बढ़ रही हैं। और यहाँ पर यह साफ-साफ कहा जा रहा है कि रसिया के द्वारा नॉर्ड स्ट्रीम 2 पाइपलाइन को यूरोपीय संघ से अनुमोदन प्राप्त करने के लिए यूरोप में जानबूझकर के ऊर्जा की कमी की गई है ताकि इस ऊर्जा की कमी को देखते हुए यूरोपीय संघ के देश नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन को मंजूरी दे दें। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि यूएस के साथ साथ यूरोप के कई देश इस पाइपलाइन के आलोचक बने हुए हैं, क्योंकि उनका कहना है कि पाइपलाइन रूस को यूरोपीय महाद्वीप पर अपना बढ़त बनाने में मदद करेगा। रूस इस पाइपलाइन के द्वारा यूक्रेन और पोलैंड को आर्थिक रूप से दंडित भी कर पाएगा और इसीलिए यूएस और यूरोपीय संघ के बहुत सारे देशों के द्वारा नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन को अभी तक अनुमोदित नहीं किया गया है और जिसके कारण रूस के द्वारा यूरोप को प्राकृतिक गैस की सप्लाई में कमी कर दी गई है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जिसके कारण यूरोप में प्राकृतिक गैस की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि वे कौन-कौन से कारण हैं जिसके कारण नेचुरल गैस का जो प्राइस है वो बढ़ रहा है। पहला कारण तो आप जलवायु परिवर्तन को मान सकते हैं, जिसके कारण बहुत सारे देशों के द्वारा क्लीन एनर्जी की तरफ बढ़ा जा रहा है। और जो दूसरा प्रमुख कारण है वो है जियोपॉलिटिक्स, जिसके कारण भी प्राकृतिक गैस की कीमतें बहुत तेजी से बढ़ रही हैं। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर टेन पर एक इंपॉर्टेंट न्यूज आया जिसका शीर्षक है torch bearer of freedom of expression, और ये टॉपिक जीएस पेपर टू से जुड़ा हुआ है क्योंकि यहाँ पर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात कही जा रही है। वैसे तो यहाँ पर चर्चा हो रही है नोबेल के शांति पुरस्कार की, और आप सभी को यहाँ पे ध्यान में रखना है कि फिलीपींस की पत्रकार मारिया रेसा और रूसी पत्रकार दमित्री मुरातोव को इस साल के शांति के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। यहाँ पर नॉर्वे की नोबेल समिति ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए उनकी लड़ाई का हवाला देते हुए कहा है कि शांति को बढ़ावा देने के लिए यह महत्वपूर्ण है कि इन पत्रकारों को यह पुरस्कार दिया जाए। यहाँ पर समिति के अध्यक्ष बेरिट रिस एंडरसन ने कहा कि स्वतंत्र और तथ्य आधारित पत्रकारिता सत्ता के दुरुपयोग, झूठ और युद्ध के दुष्प्रचार से बचाने में काम करती है और इसमें जो इन दोनों पत्रकारों का योगदान है उस योगदान को देखते हुए उन्हें शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा है। अगर हम मारिया रेसा की बात करें तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि मारिया रेसा फिलीपींस से किसी भी क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाली पहली विजेता हैं और मारिया रेसा ने फिलीपींस में सत्ता के दुरुपयोग और हिंसा के इस्तेमाल का पर्दाफाश करने के लिए अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का उपयोग किया। उन्होंने एक वेबसाइट बनाई थी 2012 में जिसका नाम है रैपलर, और यहाँ पर उन्होंने इसके माध्यम से खोजी रिपोर्टिंग को आगे बढ़ाया, जिसके कारण फिलीपींस में ड्रग्स के खिलाफ पुलिस के अभियान के दौरान बड़े पैमाने पर जो हत्याएं हुई उसका खुलासा किया गया। अपनी वेबसाइट रैपलर में उन्होंने बिना किसी डर के अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का समर्थन किया और जिसके कारण उन्हें यह पुरस्कार दिया गया है।
अगर हम रूसी पत्रकार दमित्री मुरातोव की बात करें तो दमित्री मुरातोव रूस में चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों के बावजूद दशकों तक अभिव्यक्ति की आज़ादी के बड़े पैरोकार रहे हैं। पत्रकारों की हत्या, धमकियों के बावजूद उन्होंने नोवाया गजेटा अखबार की स्वतंत्र नीति को त्यागने से इनकार कर दिया। आपको ये ध्यान में रखना है कि दमित्री मुरातोव के द्वारा नोवाया गजेटा अखबार चलाया जाता है। आपको ये भी ध्यान में रखना है कि मुरातोव 1990 में सोवियत नेता मिखाइल गोर्बाचेव के बाद शांति पुरस्कार जीतने वाले पहले रूसी हैं। और आपको ये भी ध्यान में रखना है कि मिखाइल गोर्बाचेव खुद नोवाया गजेटा से जुड़े हुए थे। अगर हम 2021 के वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की बात करें तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि फिलीपींस 180 देशों में इस इंडेक्स में 138वें स्थान पर था और अगर हम रसिया की बात करें तो रसिया इस इंडेक्स में 150वें स्थान पर था। लेकिन अगर हम भारत की बात करें तो आपको ये ध्यान में रखना है कि भारत का इस इंडेक्स में जो स्थान था वह 142 था आउट ऑफ 180 कंट्री। तो कहने का असर ये है कि भारत में भी जो प्रेस फ्रीडम है वो काफी अच्छा नहीं है और यहाँ पर जो इन दोनों पत्रकारों को ये नोबेल पुरस्कार दिया गया है वह कहीं ना कहीं स्वतंत्र और तथ्य आधारित पत्रकारिता को आगे बढ़ाने में मदद करेगा। तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिसको कि आप लोग ध्यान में रखेंगे, आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 10 पर एक न्यूज आया और ये न्यूज भी साहित्य के नोबेल पुरस्कार से जुड़ा हुआ है। इस न्यूज को हम GS paper 2 issue related to minority से जोड़कर देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जिस व्यक्ति को यह पुरस्कार मिला है उन्होंने रिफ्यूजीज माइनॉरिटी को लेकर के बहुत सारी किताबें लिखी हैं। आपको यह ध्यान में रखना है, साहित्य का नोबेल पुरस्कार इस साल तंजानिया के अब्दुल रज्जाक गुरनाह को दिया गया है और नोबेल कमेटी ने अपने बयान में कहा है कि उपनिवेशवाद के खिलाफ रज्जाक ने किसी तरह का कोई समझौता नहीं किया। उन्होंने इस बुराई के जड़ पर अपने साहित्य के माध्यम से प्रहार किया। गुरनाह की कोशिश है कि महाद्वीपों के बीच सांस्कृतिक अंतर की गहरी खाई को लेखनी के माध्यम से भरा जाए और इसी को देखते हुए यहाँ पर उन्हें नोबेल का साहित्य पुरस्कार दिया जा रहा है। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान में रखना है कि उनके द्वारा जिस मुद्दे पर लिखा जा रहा है वह बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है। आपको ये ध्यान में रखना है कि गुरनाह का जन्म तंजानिया के जेंजीबार में हुआ, लेकिन उनकी जिंदगी का ज्यादातर हिस्सा ब्रिटेन में गुजरा है। वे केंट यूनिवर्सिटी से रिटायर हुए हैं और यहाँ पर वे अंग्रेजी के प्रोफेसर थे और यहीं पर उन्होंने इस विषय पर कई सारी रचनाएं की। चूंकि ये खुद भी एक रिफ्यूजी रह चुके हैं, इसीलिए उन्होंने जो रिफ्यूजी हैं उनकी समस्याओं को लेकर के काफी काम किया है। आपको ये ध्यान में रखना है कि 18 वर्ष की आयु में उन्हें अपना देश यानी कि तंजानिया को छोड़ना पड़ा, जो कि 1960 के दशक में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन से स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद हिंसा का शिकार हो गया और वहां पर जो रहने वाले लोग हैं उनके बीच में बहुत ही ज्यादा हिंसा हुई और उसके कारण उन्हें 18 वर्ष की आयु में ही अपना देश तंजानिया छोड़ करके ब्रिटेन आना पड़ा। यानी कि वे खुद भी एक रिफ्यूजी की तरह ब्रिटेन में रह रहे थे और इसीलिए उन्होंने औपनिवेशवाद और रिफ्यूजी की समस्याओं को लेकर के पूरे जीवन भर लिखने का काम किया। आपको यह ध्यान में रखना है कि उन्होंने इंग्लैंड में 21 साल की उम्र में लिखना शुरू किया और लिखने के लिए उन्होंने स्वाहिली के बजाय अंग्रेजी भाषा को अपना माध्यम बनाया। उनके सबसे प्रसिद्ध उपन्यास पैराडाइज, जो कि 1994 में प्रकाशित हुआ था, उसे बुकर सम्मान के लिए चुना गया था और उन्होंने अपने उपन्यासों में औपनिवेशवाद को लेकर के, रिफ्यूजीज की समस्याओं को लेकर के काफी कुछ लिखा है और उनके इसी कार्य के चलते उन्हें यह नोबेल पुरस्कार भी दिया गया है। तो इस न्यूज को भी आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब आज के विषय पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, दुनिया भर में प्राकृतिक गैस की कीमतें क्यों बढ़ रही हैं, इसके कारणों पर चर्चा करें। तो यहाँ पर हमने खुलकर इस पर ऊपर चर्चा किया है। जब आप उत्तर की संरचना करेंगे तो यहाँ पर भूमिका में यह बताएंगे कि पिछले कुछ महीनों में किस तरीके से पूरी दुनिया में और खास करके यूरोप में प्राकृतिक गैस की कीमतें बढ़ी हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पर यह चर्चा करना है कि आखिर वे क्या कारण है जिसके कारण प्राकृतिक गैस की कीमतें बढ़ रही हैं। यहाँ पर आप सभी कारणों की चर्चा करें जिसके ऊपर मैंने आपसे अभी-अभी चर्चा किया है। यहाँ पर आप जो जियोपॉलिटिक्स हो रहा है यूरोप और रूस के बीच में, उसका भी जिक्र करें। किस तरीके से क्लीन एनर्जी के लिए बाकी सारे देशों के द्वारा कोयले को छोड़ करके प्राकृतिक गैस की ओर शिफ्ट किया जा रहा है, आप इस बात की भी यहाँ पे चर्चा करें। जो उत्पादन कम किया गया है बहुत सारे देशों के द्वारा, आप इस बात की भी यहाँ पर चर्चा करके यह समझाने का प्रयास करें कि आखिर वे कौन से कारण हैं जिसके कारण प्राकृतिक गैस की कीमतें यहाँ पर बढ़ रही हैं। आइए क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, जलवायु परिवर्तन का प्रभाव नदी घाटियों को नुकसान पहुंचा सकता है, विश्लेषण करें। तो इस पर भी हमने खुलकर चर्चा किया। आप यहाँ पर जब उत्तर की संरचना करेंगे तो भूमिका में हिमाचल प्रदेश में हो रही कम बर्फबारी का उल्लेख करेंगे और मुख्य भाग में वहां पर जो स्टडी किया गया है और उसके जो आउटकम है उसकी आप यहाँ पे चर्चा कर सकते हैं। बढ़ते तापमान की जो भूमिका है वहां पर उसकी आप चर्चा कर सकते हैं और किस तरीके से इस क्षेत्र से निकलने वाली जो नदियां हैं वो हमारे देश की जीवन रेखा हैं और अगर ऐसा ही जारी रहा तो किस तरीके से इसका नुकसान पूरे देश को उठाना पड़ सकता है, उसकी भी आप यहाँ पर चर्चा कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि आपको आज का ये द हिंदू समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। सारे टॉपिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आप इनको रिवाइज कर लेंगे और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं समाचार विश्लेषण के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।